जो सतर घाट पूल था एकदम से बादित हो गया तूट गया द्वस्त हो गया पूल के बगल में जो पीच था वो पूरा भस गया अब ना कोई के सरिया जा सकता है ना फैजुलापूर कोई के सरिया से आ सकता है अब ठीक से एक महीने भी नहीं हुआ था कि दोस्तो 64 कडोड की लागत में बना सत्तर घाट महासेतू भर भरा कर गिर पड़ा उसके बाद अब इसको लेकर विहार में सियासत खूब हो रही है विपक्च लगतार सरकार पर हमलावर नज़र आ रहे सरकार से सवाल करता नज़र ब्रहस्टाचार के आरोप भी लगाये जा रहे हैं इसी कड़ी में कॉंग्रेस MLC प्रेमचन मिश्ट्रा ने कहा है कि सरकार की सनलिप्टता है सरकार ब्रहस्टाचारी है जितने भी निर्मान कारे हुए है कई न कई पत्थ निर्मान विभाग की लापरवाई है क्या कुछ क मैं ने जून में न मुंстक्र घ्रटन किया और वह एक महिने भी रही चला टूट गया क्या प्रश्टाचार नहीं दौर कियारें कॉंग्रेस मानना राज में जितने भी से श्क्रिक्सaria के कौश्ट्र के काम हो रहे हैं सिंग पूल्पूलिय के काम हो रहे पत्र निर्मान विभाग की लापरवाही और भष्टचा में सनलिप्सता की वजह से हर निर्मान में गुणवत्ता से समझोता किया गया है और यह पूल जो एक महिना भी नहीं चला दो सो सट करोर रुपे पारी में चलेगी है क्या इसकी कोई जवाब दहीं तैक करेंगे नितिसकुमार जी कावजस का सपष्ट मानना है कि ततकाल बिना किसी बिनम के पत्र निर्मान मंत्री नंद किसोर जादब को मंत्री पटशित से वो बरखास्त करें और पोरे मामले की चा रब्त है इन निर्मान कारियों में कहींने कहीं को भरष्टाचार जाये तो आपने सुना साफ तो और पर फ्रेम चंद मिश्ट्शुआ ने यह आरुप लगां है कि पूरी सल्लेप्टता सरकार की रही है भ्रस्टाचारी सरकार है, कभी भी कोई भी बेल्डिंग का निर्मान होता है वो एक महीने तक सहन नहीं कर पाता आपको बता दे कि गोपाल गंज को चमपारन, सारन और तिरहुत के कहे जिलों में जोडने के लिहाज से सब्तर घाट महासेतू अति महत्वकांशी पूल बनाई गए इसके निर्मान में करीब 264 करोड की लागत आई थी गोपाल गंज में 3 लाग से ज्वादा की उसे पानी का बहाव था गंडक के इतने बड़े जलस्तर के दवाब से इस महासेतू का अप्रोच रोड तूट गया जिसकी वज़े से आब आगामन ठब हो गया बैकुंड पूर से फैजुला पूर में पूल का अप्रोच रोड तूटा है बहराल भाजपा विधायक मिधली शृतिवारी ने इस मामले की जानकारी बिहार के पथ निर्मान मंत्रवी नंदकिशोर यादव को दी उन्होंने कहा कि इस मामले की जार्ज करने के लिए वो आगामी 4 अगस्त को शुरू होने वाले विधान सभा में उठाएंगे इसके साथ अब नेता प्रतिपक्ष भी इसको लेकर हमलावर नज़र आए उन्होंने कहा कि जिस पूल का उधगाटन खुद सीम ने बड़े ताम जाम के साथ किया था जो पूल आट साल से बनी रहा था और जिसे बनाने में 264 कडोर रूपे का खर्च आया वो महज 29 दिन में ही तूट गया तेजस्वी ने आगे कहा है कि नितीश्र कुमार के राज में पूल तूटना आम बात हो गई है इससे पहले भी भागलपुर के कहल गाओं में उद्धाटन के पहले दिन ही पूल तूट गया था इसका साथ ही नेता प्रतिबक्स तूजस्वी आदम ने कहा है कि बिहार में तो चुहे बान तोट देते हैं आदमी पर क्या यकीन किया जाएगा तो साफ तोर पर अब विपक्ष भी हमलावर नज़र आ रहे पूल के एप्रोच रोड तूटने को लेकर अब बिहार की जो सियासत है वो जोर उपर हो रही है देश रोड दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए हमारे सब बने रही है और देख ते रही है नमस्कार